नमस्कार साथियों जैसा कि हम जानते हैं आज कल परिवार सर्वेच्छंड फीडिंग का कार्रेश चल लहा है तो उसमें उन लोगों के लिए एक नई खुसखबरी है जिन लोगों ने अपने डाटा गलत फीड कर दिया था कि अब आपको एडिट का आफ्षन इसमें मिल जाएगा और उसको आप कोई भी डाटा जो आपने फिल कर रखा है उसको आप एडिट कर सकते हैं और अपडेट कर सकते हैं इस परिवार है तो प्रारूप पर आप क्लिक करते हैं देखिए जितना भी आप डाटा फीड कर रखा देखिए यहाँ पर अपडेट के आप्षन पर क्लिक करके आप कोई भी डाटा अपडेट कर सकते हैं किसी भी परवार का डाटा आप यहां से अपडेट कर सकते हैं कोई भी डिटेल आप यहां से अपडेट कर सकते हैं देखिए कैसे यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करेंग वही form आपके सामने open होके आ जाएगा इसमें सारी detail आपकी वही सो होगी जो आपने डाल रखा था इसमें से जो भी detail आपको edit करने हैं यहाँ से आप edit कर सकते हैं जो भी गलत हो गया है उसको आप अब edit कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर जैसे मार दीजे हमने परवार के अन्मानित आये गलत डाल रखी है तो इसको हम अगर करेक्ट करना चाहें तो करेक्ट कर सकते हैं और इसके करेक्ट टरने के बाद इस पे आप अपडेट पर क्लिक करेंगे उससे पहले आप देखेंगे सर्वेच्छन की तित्थी यह दिया हुआ है या नहीं टिकि पहले आपने डाटा फीट कर रखा होता है जब अपडेट हुई हो उससे पहले कर आपको डाटा हो तो ओसकता सर्वर्चरं की तित्थी ना सो कर रही हो तो आप उसी इसाब से आप देखकर डाल देंगे और यहां पर जैसे ही अफडेट पर क्लिक करेंगे record updated successfully लिख के आएगा मतलब आपका record अपडेट हो चुका है successfully responds how can we wait में जा के देख सकते हैं कि आपका data जो है वह successfully update हुआ है या नहीं यहाँ परवड़ प्रारोग पर क्लिक करते हमने यहां पर मैं अपने डाटा में जो भी EcET किया था ये देखिये हमने अन्माने तीय में direction किया था वो अपडेत हो चुका है तो इस तरह से आप अपने अपडेयट कर सकते हैं एपडेयट करने में आपका परिवार के मुख्या की की जानकारी ठीक है और मुख्या के परिवार के सदस्यों की जानकारी ठीक है बच्चों के जानकारी आप कोई भी डाटा अपडेट कर सकते हैं आप इसी तरह हमारा चैनल सब्सक्राइब करते रहिए लाइक करते रहिए और कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको हो कोई भी कोश